हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। AIIMS NORCET 6 Bharti 2024। दोस्तों, AIIMS NORCET 6 final vacancy आ चुकी है। एम्स की तरफ से NORCET 6 नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती निकाली गई है। दोस्तों, एम्स की यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है। 15 AIIMS Vacancy लिस्ट यहाँ पे निकाली गई है। टोटल अब की बार दोस्तों एम्स में जो है 1524 वैकेंसियाँ होने वाली है। इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कितनी वैकेंसी है, एन आई टी आर डी नई दिल्ली में कितनी वैकेंसी है, इसकी मैंने आपको पहले ही जानकारी दे दी है। मैंने आपको बताया था कि एग्जाम के जो है दो हफ्ते पहले AIIMS Final Vacancy अपनी जारी कर देगा। तो 15 एम्स में जो है ये नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी NORCET 6 के माध्यम से भरी जाएगी, जिसके लिए 15 एम्स की यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स आ चुकी है। कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है। तो बात करेंगे किस एम्स में कितनी वैकेंसी है और किस एम्स में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है और किस एम्स में वैकेंसी कम है, इन सभी की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए दोस्तों, आपको लेके चलते हैं एम्स नई दिल्ली की ऑफिशियल वेबसाइट पर, बात करेंगे AIIMS Final Vacancy के अपडेट के बारे में। तो दोस्तों, आपको जाना है गूगल पर, आपको सर्च बॉक्स में एम्स सर्च करना है। जैसे आप लोग सर्च करोगे एम्स के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, AIIMS exams dot A C dot in इस वेबसाइट पर आओगे तो रिक्रूटमेंट पेज पर जाओगे तो वहाँ पर भी आपको अपडेट मिल जाएगी। साथ ही यहाँ पे इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट वाले ऑप्शन पे आओगे, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन शो करेगा इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट्स, इस पे आओगे तो नंबर सेकंड ऑप्शन देखना है notice final vacancy position for AIIMS for the NORCET 6, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है, AIIMS Vacancy Details आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए वैकेंसी डिटेल्स ओपन हो चुका है। नोटिस नंबर है forty four oblique twenty twenty four, NORCET six oblique twenty twenty four, All India Institute of Medical Sciences, Ansari Nagar, New Delhi, pin code one one zero six zero eight, notice number forty four oblique twenty twenty four, vacancy position of a all AIIMS NORCET 6, date mention है 4 अप्रैल 2024 और फाइल नंबर है, नोट कर लेना। टोटल यहाँ पे 15 AIIMS Vacancy Details मेंशन की गई है। यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो 1524 वैकेंसी एम्स में जो है होने वाली है। तो अब की बार जो एम्स में वैकेंसी है अगर आप लोग देखोगे तो 1524 वैकेंसियाँ हैं।
जिसमें से एम्स भटिंडा के लिए देखिए कितनी वैकेंसी है, तो यूआर कैटेगरी की आप लोग देख लो, ओबीसी एनसीएल की देख लो, एससी की देख लो, एसटी की देख लो और ईडब्ल्यूएस की यहाँ पे देख लो। तो टोटल भी यहाँ पे आप लोग देख पाओगे। अभी कौन कौन से एम्स हैं जिसके लिए ये भर्ती निकाली गई है, तो ये देखिए AIIMS Bathinda, AIIMS Bathinda nursing officer NORCET 6 के माध्यम से भरी जाएगी। AIIMS Bhubaneswar, AIIMS Bilaspur, AIIMS Deoghar, Gorakhpur, Guwahati, Kalyani, Mangalagiri, Nagpur, Raebareli, New Delhi, Patna, Raipur, Rishikesh और विजयनगर, जम्मू। ये टोटल 15 एम्स है जिसकी नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती अब की बार दोस्तों AIIMS NORCET 6 के माध्यम से भरी जाएगी। क्लियर हो चुका है, नो डाउट। अभी आप लोग देखिए एम्स भटिंडा की बात करते हैं, तो एम्स भटिंडा में जो है यूआर कैटेगरी में 48 वैकेंसी है। टोटल अगर हम बात करते हैं तो 56 वैकेंसी है। इसके अलावा एम्स भुवनेश्वर में जो है यूआर कैटेगरी में 73 वैकेंसी है, टोटल 186 वैकेंसी है। नंबर थर्ड एम्स बिलासपुर में यूआर कैटेगरी में 39 वैकेंसी है, टोटल 58 वैकेंसी यहाँ पे एम्स बिलासपुर में रखी गई है। एम्स देवघर में जो है टोटल 182 वैकेंसी है। एम्स देवघर में दोस्तों यूआर कैटेगरी में 75 वैकेंसी है। एम्स गोरखपुर में 45 वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है, टोटल जो है 119 वैकेंसी निकाली गई है। एम्स गुवाहाटी में जो है 38 वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है, टोटल जो है 100 वैकेंसी है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो एम्स कल्याणी में दोस्तों या एम्स कल्याणी में जो है 17 वैकेंसी है यूआर कैटेगरी में, टोटल एम्स कल्याणी में जो है 42 वैकेंसी है। एम्स नागपुर में जो है 28 वैकेंसी है यूआर कैटेगरी में और टोटल 50 वैकेंसी है। एम्स रायबरेली में जो है यूआर कैटेगरी में 37 वैकेंसी है, टोटल 90 वैकेंसी है। एम्स नई दिल्ली यूआर कैटेगरी में 69 वैकेंसी, टोटल 160 वैकेंसी है। एम्स पटना में जो है सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, जी हाँ, एम्स पटना में दोस्तों सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। एम्स पटना में 200 वैकेंसी है, जिसमें से यूआर कैटेगरी में 81 वैकेंसी है। एम्स रायपुर में 16 वैकेंसी है यूआर कैटेगरी में, टोटल अगर बात करते हैं 53 वैकेंसी है। एम्स ऋषिकेश में 51 वैकेंसी है और एम्स विजयनगर जम्मू में जो है 88 वैकेंसी है। टोटल देखोगे तो यूआर कैटेगरी में जो है 671 वैकेंसी, ओबीसी एनसीएल में 388 वैकेंसी, एससी के लिए 207 वैकेंसी, एसटी के लिए 106 वैकेंसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 152 वैकेंसी यहाँ पे रखी गई है। तो अभी आप लोग देखोगे तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी एम्स पटना में है, एम्स पटना में 200 वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों एम्स भुवनेश्वर में जो है एक सौ छियासी वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो एम्स देवघर में जो है एक सौ बयासी वैकेंसियाँ हैं। इसके बाद एम्स नई दिल्ली में एक सौ साठ वैकेंसी है। अगर यूपी की बात करते हैं तो यूपी में दोस्तों एम्स गोरखपुर में एक सौ उन्नीस वैकेंसी है, जो कि काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। एम्स रायबरेली में नब्बे वैकेंसी है। तो उत्तर प्रदेश में दो एम्स है, एक गोरखपुर और एक रायबरेली, यहाँ से काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। बिहार में पटना, पटना में भी दो सौ वैकेंसियाँ हैं। तो एम्स फिफ्टीन, ये जो फिफ्टीन एम्स है, इसकी वैकेंसी की डिटेल्स मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। इसके बाद आप लोग बैक आइए। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ ये होम पेज है। इस ऑफिशियल होम पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस पेज पर आए और इस पेज पर आने पर आप लोग इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट में देख के आपको क्या करना, फाइनल वैकेंसी पीडीएफ देख लेना। अभी हम लोग चलेंगे ऑफिशियल लॉगिन पेज पर। यहाँ पे NORCET 6 का ऑप्शन आ चुका है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको मैं बता दूँ तो यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे जो है नंबर थर्ड है एडवर्टाइजमेंट, इस पर आप लोग क्लिक करिए। जैसे आप लोग क्लिक करोगे नई पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी। AIIMS New Delhi and other AIIMS की वैकेंसी के डिटेल्स के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है। N I T R D New Delhi में कितनी वैकेंसी है देख लेना। सी एन सी आई कोलकाता में कितनी वैकेंसी है देख लेना। A double I P M R Mumbai में कितनी वैकेंसी है देख लेना। मैंने सारी पहले ही आपको जानकारी दे दी है, फिलहाल आप लोग देख लेना। बिल्कुल आपको नीचे आना है। जैसे अगर आप लोग देखोगे यहाँ पे तो कितनी वैकेंसी है, पंद्रह सौ चौबीस वैकेंसी तो एम्स में है, यहाँ पे एक ही वैकेंसी है। तो ये मुंबई में एक वैकेंसी है और सी एन सी आई, हाँ सी एन सी आई कोलकाता में कितनी वैकेंसी है, चलिए मैं एक झलक आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे आप लोग नीचे आओगे तो सी एन सी आई कोलकाता की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे पंद्रह वैकेंसियाँ हैं। क्लियर है, बाकी आप लोग देख लेना। धन्यवाद।